Aadujeevitham यानी कि The Goat Life movie मैंने देखी, वो भी ओरिजिनल लैंग्वेज में and sadly without subtitles. Actually ये मूवी मलयालम में है एंड मैंने ये मलयालम में ही देखी, again without subtitles. Goat Life देखने गया था, सैड लाइफ हो गई। जब वो सर्टिफिकेशन की स्क्रीन भी आई ना तो उसमें लिखा भी था विथ इंग्लिश सबटाइटल्स, तो मेरी ना जान में जान आ गई कि नहीं चलो है सबटाइटल्स, पर इतना बड़ा स्कैम हो गया ना भाई कि क्या ही बताऊं। एनीवेज, फिल्म कैसी है आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। अब क्योंकि सबटाइटल्स नहीं थे मूवी में तो मुझे लगा कि नहीं यार, मूवी के इमोशंस को मैं कैसे समझ पाऊंगा। बट भाई साहब thanks to मेरे बाजू में जो बैठा था, एक एक बात मुझे समझा के दे रहा था। लेकिन पूरी मूवी ही इमोशंस का खेल है, क्योंकि जब मुजीब जो मेन कैरेक्टर है दुबई पहुंचता है तो ना तो उसको हिंदी आती है, ना ही अरबी आती है, ना ही इंग्लिश। तो जो कुछ भी वहां चल रहा होता है वो पूरे हैंड गेस्चर्स एंड इमोशंस थे, जिससे बिना किसी डायलॉग से भी आप तक उनके इमोशन पहुंच जाएंगे। एंड इवन फर्स्ट हाफ में एक हिंदी बोलने वाला और सेकंड हाफ में एक इंग्लिश बोलने वाला स्क्रीन पर रहता है, जिससे उनके बीच क्या कन्वर्सेशंस हो रही है वो आराम से आप समझ जाओगे। बट स्टिल इतनी दिक्कतें नहीं पालनी तो हिंदी में ही ये शो देखना। मैं तो एक और बार अपनी पूरी फैमिली के साथ इसे देखूंगा। बट बात अगर मूवी की करे तो बहुत दिन बाद एक ऐसी Survival Thriller मूवी देखी है मैंने, जो अगेन इंडिया से आई है, जिसने दिल जीत लिया यार। इस मूवी का नाम भले ही The Goat Life हो, लेकिन इसकी एक एक चीज गोट थी। Greatest of all time, cinematography, camera angles, इस फिल्म का बीजीएम एंड Prithviraj Sukumaran का डेडिकेशन यार। भाई क्या अवार्ड वर्दी हिस्टोरिक परफॉर्मेंस दी है इस एक्टर ने। आप यकीन नहीं करोगे पर फिल्म खत्म होने के बाद सभी ने उठकर तालियां बजाई है लास्ट में, and I have captured that moment. सुनो भाई, मूवी हालांकि तीन घंटे की है, बट पर्सनली मुझे कहीं पर भी ये खींची हुई या जिसको हम स्ट्रेच्ड महसूस नहीं होती। एंड हाँ, ये मूवी Nazeeb Mohammad नाम के एक शख्स की Real Life story है। मैंने इसके Real नॉवेल का सिनॉप्सिस पढ़ा था एंड वो सिनॉप्सिस पढ़ के ही मुझे जो महसूस हुआ, आज ये मूवी देखने के बाद मैं ये क्लियरली कह सकता हूँ कि मेकर्स ने जान डाल दी है मूवी बनाने में। चाहे Real लाइफ लोकेशंस का यूज करना हो या विदाउट वीएफएक्स काम करना हो, I mean VFX है बट ज्यादातर इसमें प्रैक्टिकल इफेक्ट्स ही है। एंड यार जिस तरीके से एक सिचुएशन से दूसरे सिचुएशन या दूसरे सीन में ट्रांजिशंस डाले गए हैं यार, आप वाह वाह करते नहीं थकोगे। फर्स्ट शॉट में ही आपको इसके क्वालिटी का पता चल जाएगा एंड वो क्वालिटी आपको एंड तक दिखाई भी देती है। इवन बहुत से जगह कुछ एक गूज बम्प्स वाले या शॉक वाले मोमेंट्स भी आपके सामने रखे जाते हैं। फिल्म का मेन कैरेक्टर जब पहली बार बहुत महीनों बाद अपने आप को एक गाड़ी के शीशे में देखता है, वो शॉट देख लो। वो ऊंट के आंखों में आंखें डाल के जब बोलता है कि मैं जा रहा हूं, अब लौट के वापस नहीं आऊंगा, वो वाला शॉट, वो रेगिस्तान में सांपों वाला सीन, वो लास्ट में एक ट्रक वाला सीन है। भाई इसको कहते हैं प्योर सिनेमा, कि वो आपको फील कराता है कि you are also the part of this film and I have gut feelings कि ये फिल्म टोटली डिजर्व करती है national award and even Oscars to. Film में एक न्यूड सीन है बट वो सीन वल्गर जरा भी नहीं है, आप देखोगे तो खुद ही समझ जाओगे। दो तीन बार किसेस है बट I think उतना चलता है। तो मेरी तरफ से इस मूवी को ओवरऑल देखते हुए 4.5 stars. It's a must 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 watch film. अगर आपने देखी है तो मुझे कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय। यार देखो देखो ये मूवी अच्छी लगेगी।